अमताब जी जो राजी थी इतनी हल्ला गुल्ला मच गया है चुनाओ दूर है लेकिन असे लगा चुनाओ बहुत पास आ गए है हम ले प्रत्यारों बारों प्रत्यारों सब बहुत के जोगे हैं मौजूद समय में क्या लगता है आपको कॉंग्रेस बीजे पी छेट ये दल कि किसका पढ़ड़ा हलका है और क्यों है देखिए पढ़ड़ा भारी होने की बात जबाब करते हैं तो ये मामला संख्या का आ जाता है क्योंकि अभी मतलब इसमें पर ऐसा लगता है कि कौन किस डाउं में कहां पर क्या चल रहा है जहां तक इमेज का सवाल है परसिप्शन का सवाल है अभी फिलहाल कॉंग्रेस की जो भारत जोड़ यात्रा है वो सबसी जादा क्याना चाहिए लोगों का ध्यान कीच रही है और वो मीडिया पारंपरिक तोर पर जो कॉंग्रेस को एक नकरात्मक दिश्टी से देखता था उसकी भी एक मजबूरी हो गई है कि वो भा यातरा से जुड रहे हैं कैसे लोगों की भीडों मर रहे हैं कैसे बारिश में भी राहुल गांदरी बात कर रहे हैं और लोग उनको सुनने के लिए खड़े हुए यह तमाम बातें जहें यह हमने जब देखी तो उससे हमको ऐसा लगता है कि फिलहाल कॉंग्रेस जहें वो क कम से कम खबरों में हैं एक सकारात्मक तरीके से कबरों में और अभी जो कॉंग्रस में अज्यक्ष का चुना हुआ उसके बाद तो एक बहुत बढ़िया बात यह हुई है कि कम से कम जो बीजेपी कॉंग्रस पर या रोप लगाया करती थी कि साब यह देखिए एक परिवार के कबजे में पार्टी तो परिवारवात के आरोप से कॉंगरस ने स्वयम को मुक्त कर लिया है यानि प्रदान मंत्री जब स्वयम बढ़ाई दे रहे हैं घड़गे साहब को तो कहीं न कहीं उसका कुछ न कुछ अर्थ होगा कि कॉंग्रस ने कहीं न कहीं पर्शिप्शन क के टम्स में बीजेपी को मजबूर कर दिया है कि हाँ वो प्रशंसा करें और जब प्रधान मंत्री प्रशंसा करते हैं तो पाल्टी के प्रवक्ता भले ही चैनलों पर आकर के जहर उग लें लेकिन उनके लिए भी कहीं न कहीं यह बात आती कहा आम जनता को कहीं न कहीं पसंद आ रहा है इस नाते जो आपने पलड़ा भारी होने की बात कई तो अगर खबरों के संदर्व में कहा जाए तो मैं मानूंगा कि पिलहाल जो है वो कांग्रेस को कहीं न कहीं एक इमज के तर्मस में गें हो रहा है हाँ ये जरूर है कि अगर चुनाओं जैसी क्योंकि गुजरात की चुनाओं के तैयरी चल रही हम देख रहे हैं माचल की चुनाओं के तारिखों के गोश्णा हो चेकिए राजिस्तान का मामला है अब खड़गे साब बने हैं तो उनके लिए एक बड़ी चुनाओती होगी कि यहां पर कुछ करकर दिखा पाते हैं क्या करके दिखा पाते हैं क्या नहीं रहुत कहले हैं लाकिन परदानमंतरी जी ते लिए से गुजरात में घुजराता है कि असमिता में आशे कि jeśli वहां बहुत नहीं है कुँछ आप आज आज इस तरह के वीडियो आ बैबाच था जहां कुछ गिंती के चार पांच बच्चे बैठे वेते और वो एक शेट जासा लगाया गया था तो यह तमाम सारी बात हैं कहीं न कहीं यह ऐसा दिखा रहे हैं कि फिलहाल जो है जो खबरों की दुनिया है उसमें पलला जो है वो जो विपक्षी राजनीती है खास दोर स मतरी का दो करकार कर रहे हैं गई हो किसरे की बाति है उससे कहीं नहीं effectivement सबड़ा जहें खबरों के संदर्र में कम में फिलहाल कॉंगरेस का या विपक्ष का भाleben δikता है अम्ताम ची यह जो छोटे-छोटे छेत्री दल हैं चाहे केजी वाल हो गए चाहे केसी आर हो गए चाहे ममता बनर जी हो गई इन सबकाट डर यह है कि उनको बीजेपी से जादा कॉंग्रेस सा खत्रा है कॉंग्रेस मजबूत होगी तो छेत्री दलों पर असर पड़ेगा तो ऐसे में इन छेत्री दलों का मत्त क्या रहेगा कि वही कॉंग्रेस मजबूत हो जाए या फिर कोई एलाइंस होगा बीजेपी के खिलाफ तो वह एलाइंस के आपको लगता है संबाबना चुनाओं से पहले होगा या चुनाओं के बाद होगा देखिए एलाइंस की जहां त तरह के विपक्ष की जो एक रणनीती में जो बिखराव है वो कहीं न कहीं उसकी जो एक सामूही किशमता है भारती जनता पार्टी को हराने की चुनाओं में योग्जभा चुनाओं में उसपर सीधा असर डालता है यह हमने देखा है कि दूहजार चौज़ा के आसपास और चुनाओं के बाद बीजेपी की अपराजयता का जो मिथक बुना गया था, उसको तमाम विधान सभा चुनाओं में तमाम पार्टियों ने ध्वस्त किया है, जिसमें मुम्ताब नर्जी शामिल है, जिसमें लालू पुरसाद यादव शामिल है, तमाम जिसमें महराष्ट के के चुनाओं का हमने नतिज़ा देखा है, जो यह ऐसा भार्टिय जन्ता पार्टी को पराजय का सामना करना पड़ा है, और वो जो मोदी मैजिक है, वो नहीं चला, उनकी लोगप्रिता के चिर्श पर भी, लेकिन लोगसभा में वो चीज़ जो है कहीं न कहीं, मैटरिलाइ हुई थी, और अगर वो पुलवामा बाला कोट वाला इंसिडेंट नहीं हो गया होता, तो शायद भार्टी जन्ता पार्टी को जिस तरह के चुनाओं का नतिज़ा जो आया है, उस तरह के चुनाओं का नतिज़ा की उमीद, स्वैम भार्टी जन्ता पार्टी नहीं कर रहे मेरा मानना है कि अगर वो एक कोई गैर कॉंग्रेस मुर्चा बंदी भी बनती है, देखें विपक्ष में यह तो मानना पड़ेगा, अशोक जी ने बहुत विस्तार से कॉंग्रेस की यात्रा का भारत जोड़ों का सबका एक विशेशन किया है, मैंने अपने शुरुवाती टि जावी थी कहां साब यह तो बहुत अराम तलब किसम के इंसान है, जो शीतल जी ने भी बात कहीं किसा बट्टा पारसॉल से निकले और बहुत अच्छा हुजून था, लेकिन बाद में गाड़ी में बैटके चलेगा और इसका पर नजर निया है, इस बार तो ऐसा हुआ हु जो एक अलग तरह की छवी निर्मान कर रही है कॉंगर्स की, उसमें निश्चित तोर पर कॉंगर्स को जो अशुक जी ने बात कहीं, वो बहुत बहुत बढ़िया बात है कि कॉंगर्स के पास खोने के लिए कुछ नहीं है, अगर अब कुछ होगा, तो वो उसको मिलना ही मि अब दील होगा, तो ऐसे में जो भी विपक्ष की रणीती बनेगी, वो कॉंगर्स को नजर अंदास करके या कॉंगर्स को हाश्य पर रखकर नहीं बन सकती, अपसे कुछ महीनों पहले तक जो अस्थिती थी, कॉंगर्स की आज वो अस्थिती बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आज कॉंगर्स जो है, वो एक जीरे-जीरे हम देख रहे हैं कि हाँ वो एक शकारात्मक छवी बनाती हुई पार्टी है, लोगों के मन में कॉंगर्स को लेकर कि उत्सा है, लोग जिस तरह से जुड़ रहे हैं, रहुल गांदी की आत्रा से और जो प्रतिक्रियां आ रही है और उससे बीजेपी जिस तरह से कहना चाहिए थोड़ सा घबराई भी दिख रही है, बदहवाज दिख रही है, क्योंकि बीजेपी की जो प्रतिक्रिया आती है बार बार, वो एक अपने आप में इंडिकेशन है कि कहीं ना कहीं कॉंगर्स जो है, वो गेन कर रही है, जमीन कहीं, यह हम निश्चित तरह पर कह सकते हैं, कि हाल के जितने भी घटना करम हैं, वो कॉंगर्स के पक्ष में हैं, उसकी छवी निर्मान के पक्ष में हैं, सकरात्मक छवी निर्मान के पक्ष में हैं, क्योंकि मीडिया न चाहते वे भी कॉंगर्स को दिखाने के लिए मजब आपने बात पिपक्षकी कही है, यह मैं मानता हूँ कि कॉंगर्स को ले करके एक अजीब सा अंटागोनिजम है और वो जो है, वो चीज जो है, वो कहीं न कहीं पिपक्षकी एक्ता को नुकसान पहुँचाते रहे, उसमें कुछ हद ता कॉंगर्स का अपना रोल भी रहा है, लेकिन आप जो चीजें बनेंगी या जो बनना चाहिए, वो शीतल जी की बात को मैं सेकेंड करता हूँ, कि यह अगर कॉमन मिनमम प्रोग्राम बना करके, किसी तरीके से एक साथ आने की परशीतियां बनती हैं, तो निश्चित तोर पर वो बीजेपी के सामने एक अच्छा मकाबला प्रसुत कर सकते हैं, यह बात बिलकुल सही है कि अभी आप भारती जनता पार्टों को किसी भी पहमाने पर इस हद तक नहीं आख सकते कि वो चुनाओ हार जाएगी, ऐसा कुछ हो जाएगा, लेकिन देरे-जेरे जो परिशितियां बन रहे हैं, वो कहीं न कहीं, भ इस तरह की बात आ रही है, महंगाई को लेकर, बिरुजगारी को लेकर के, वो भारती जनता पार्टी के खिलाब जा रही है, और घुमा फिराकर के बीजेपी के पास जो रहे जाती हैं चीज़ें, वो बात भई हिंदू-मुसल्मान की, आप देखें, दता तेरे हुसबोले का बयान देख लीजे, आज जो आया, जिस पर चर्चा होने लग गई है, कि जन संक्या जो बढ़ रही है, वो धर्मान तरण की वज़े से बढ़ रही है, और भुसपैट की वज़े से बढ़ रही है, तो घुमा फिराके निशाना मुसल्मान है, हर मार्मले में, तो वो एक मुद्दों पर ले आई, जो महंगाई, विरुजगारी और इन चीजों पर है, तो जो बात शीतल जी ने कही कि जैसे ब्रिटन की प्रजान मंतरी को श्तीफा देना पड़ा, जो दबाव, जो वहां की स्थितियां है, वो वो कहां, अगर प्रिसितियां यहां निर्मान होती ही है, तो निशन्दे बीजेपी के लिए बहुत मुश्किल आने वाली है, अगले चुनव में.